हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आप सबका हमारे चैनल Dabbler Cinema में स्वागत है। कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। आइए जानते हैं आज के वीडियो के बारे में। salman khan और katrina kaif की अगली फिल्म टाइगर 3 है। ये दिवाली के मौके पर 12 नवंबर को रिलीज होने जा रही है। इस फिल्म में हॉलीवुड एक्ट्रेस और स्टंटवुमन मिशेल ली भी अहम किरदार निभाती नजर आएंगी। मिशेल ने हाल ही में दिए एक इंटरव्यू में katrina kaif के साथ शूटिंग के एक्सपीरियंस शेयर किए। साथ ही उन्होंने उस Towel Fight Scene पर भी बात की जो टाइगर 3 के ट्रेलर रिलीज होने के बाद से टॉकिंग पॉइंट बना हुआ है। मिशेल ने बताया कि इस सीक्वेंस को शूट करने से पहले कटरीना और उन्होंने तकरीबन दो हफ्तों तक रिहर्सल की थी। मिशेल ने कहा, मैं सरप्राइज नहीं हूँ। ये तब भी एपिक था जब हम इसे शूट कर रहे थे। इसके लिए एक टर्किश हमाम का सेट बनाया गया था जो बहुत ही खूबसूरत था और वहाँ फाइट करना हमारे लिए मज़ेदार था। एक इंटरनेशनल फिल्म पर काम करना हमेशा मज़ेदार होता है। मिशेल ने इस सीक्वेंस के दौरान कटरीना के डेडिकेशन की भी तारीफ की। उन्होंने कहा, कटरीना ने इस सीन में बहुत ही प्रोफेशनल काम किया है। उन्होंने इस पर काफ़ी मेहनत की। उनके कोरियोग्राफी एक्सपीरियंस ने इस सीक्वेंस को आसान बनाने में मदद की। सीन में हमारे लिए टॉवल संभालते हुए फाइट करना बहुत मुश्किल था। इसके बाद हमने कुछ जगहों पर टॉवल को स्टिच कर दिया और इससे बहुत मदद मिली। इसके अलावा एक और चैलेंज ये था कि हमें एक दूसरे से परफेक्ट डिस्टेंस पर फाइट करनी थी ताकि हम एक दूसरे को हट ना कर दें। हालांकि इस मामले में हम दोनों ही काफ़ी प्रोफेशनल थे तो हमने एक दूसरे को हट नहीं किया और सब कुछ अच्छे से शूट हो गया। मिशेल एक्ट्रेस बनने से पहले हॉलीवुड की कई फिल्मों में स्टंटवुमन के तौर पर काम कर चुकी हैं। उन्होंने मार्वल की ब्लैक विडो, Johnny Depp की पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन और ब्रैड पिट की बुलेट ट्रेन जैसी फिल्मों में काम किया है। फिल्म टाइगर 3 में सलमान और कटरीना के अलावा emraan hashmi भी नजर आएंगे। वो इसमें मेन विलेन का रोल कर रहे हैं। टाइगर 3 का रन टाइम दो घंटे और पैंतीस मिनट है। फिल्म की एडवांस बुकिंग पाँच नवंबर से शुरू होगी। फिल्म बारह नवंबर को रविवार के दिन रिलीज होगी। इसकी कहानी वॉर और पठान से जुड़ी हुई होगी। आपको ये जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट करके हमें बताएं और अपना सुझाव भी दें ताकि हम आपके सुझाव पर काम कर सकें। और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।